गुद्वानी स्टुडेंट्स आज क्लाश 10 के इस वीडियो में एक्सरसाइज 24 के कॉंसेट प्रियाली फार्मूले बताए जाएंगे और आपको एक्सरसाइज 24 के कुछ सवान भी साथ की जाएंगे आपके लिए अब है आपका एक त्रिवात बहुपद के सुन्यकों और गुडांकों में संबन जैसे कि आपको कंफर्म होना चाहिए कि त्रिवात बहुपद मतलब जो बहुपद रहेगा उसकी अधिक्तम घाप तीन की होपी अभी सक आपने त्रिवात बहुपद पड़ा अब है त्रिवात बहुपद माना कोई त्रिवात बहुपद कि एक्स क्यूब प्लस बी एक्स स्क्वाइर प्लस सी एक्स प्लस ड्यान देजिए इसमें जो है एक्स क्यूब बी एक्स स्क्वाइर प्लस सी एक्स प्लस ड्यान देखिए एक्स क्यूब है एक्स स्क्वाइर एक्स है यहाँ ए बी च और डी यह अचर पद है अचरपत का मतलब संख्याएं अब ऐसा कि हम सब को पता अगर त्रीघात बहुपद है तो इसके कितरे सुन्यक होंगे तीन सुन्यक कि सुन्यक अभी आपने विगात बहुपद में पढ़ा था कि विगात बहुपद में दो सुन्यक होते थे अलफा बीटा अब है त्रीघात बहुपद है तो इसके कितने सुन्यक होंगे तीन सुन्यक अलफा बीटा और एक और म awakened दिया है आमने गामा क्योंकों है अलफा है बीटा है और गामा इसके तीन सुन्यक है तीन सुन्यक हैं अब आपने उसमें पढ़ाता सुन्यकों का योगफल या इसी को हम मूल भी कहते हैं क्या कहते हैं मूल सुन्यकों का योगफल तो हम लिखेंगे फार्मूला यहां से बनेगा सुन्यकों का योगफल सुन्यकों का यह उफल का जो फार्मूला होता है वो होता है माइनेश यक्स इस्क्वायर का गुड़ा बटें यक्स क्लूब का गुड़ा अगर विल्हात बउपद होता था तो सुन्यकों का योफल क्या होता था हम जानते हैं कि उसका योफल होता था यक्स का गुड़ा कबटे यक्स स्क्वायर का गुड़ा माइनेश यक्स का गुड़ा कबटे एक्स स्क्वायर का गुड़ा यहां पर इसका अगर हम सुनने को खूली के हमने सुनने क्या माना है अलपा योगपल माने फ्लस बीटा फ्लस गामा माइनेस एक सिस्क्वाइर का गुड़ा क्या त्रिगार बहुबद मेच्चा है बीए और यह स्क्यूब का गुड़ा क्या है एर कि में हैं लिए का हैं नुए लिए के बाती है आσταश कोक्त घृच की बीके सब्सक्राइब बती है अब यहां पी होता है अलफ़ को सोनेको का गुड़न ली ता य में होता था होता है उसमें जाओंगअ लिए हैं यह भी कह सकते हैं अलफ़ भीटा अलफ़ बीटा को ले लो बीटा गामा को ले लो गामा अलपा को ले लो दो दो को लेकर अगर हम योगपल जाते हैं तब आलिखेंगे दो सुन्नेकों को एक साथ लेकर योगपल यह होता है दो सुन्नेकों को एक साथ लेकर होता है यक्स का गुड़ाम बटे यक्स क्यूब का गुड़ाम इसमें मायन नहीं होता है यक्स का गुड़ाम बटे यक्स क्यूब का गुड़ाम अब दो सुन्य कौन कौन हो इससाथ लेकर जैसे ये बना रहे हैं इसको भी लिख सकते हैं अलफा बीटा प्लस बीटा गामा प्लस गामा अलफा बराबर लेके दो सुन्य का अलफा बीटा बीटा गामा गामा अलफा दो सुन्य को को इससाथ लेकर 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 यह पार्वूला बनता है, X का गुड़ाँ से क्या होता है C, गटे X Q का गुड़ाँ है, इससे यह पार्वूला बना, ठीक, अब है, यहां लियान देनीजिए एक बार कोई त्रीगास बाउपद है, इसके सुनने को और गुड़ाँ को में संबंद इसकी सत्यता कि जहां चब धिके सुननेक, यह थीज त्रीगास बाउपद रेजिक के सुननेक हैं, तो कितने सुननेक होंगे? तीन सुननेक होंगे. तीन सुननेक हुमने मान हैं एक अलप़ा, एक बीटा और एक गामा. तो सुननेकों का योगपद होता है, पारम्ब्वLa मायने तएक डिस्ट्वाइर सब्सक्राइब को एक साथ लेकर योग पर एक्सक्राइब को एक साथ लिया गामा को एक साथ लिया अब हम देख रहे हैं कि तीनों का सब्सक्राइब को एक साथ लिया अब ही और बाकी है जो गुण नफल होता है को सब्सक्राइब को एक साथ लो मिन घवद लेकर अज अब होगा सुन्यकूं का गुरन पल जो रुफल खतम हुआ गुरन पल तो सुन्यकूं का गुरन पल जो होता है वो होता है अचर्पल बटे यक्सक्यों का गुरां अभी जो तुई रात वाउपर आपने पढ़ा था सुन्यकूं का गुर्ण दें कि इसमें इसे साथ ये इसमें यक्स नहीं है तो अचर्पद क्या हो गया टृ Shiva को अब सुन्रेखों का गुड़नुपन क्या होगया अलपावीटाद्बा गहां माईं तीनों के भीच में गुड़ेकारी चिंदी अचर्पद्ध क्या होगया अगर आप यह सोचते हैं जैसे हम दो सुन्रेखों का यो वरूपल कीए दो सन्यकों को एक सास लेकर तो गुड़नफल नहीं होगा, प्रहां हम ऐसे कहेंगे αलफा गीटा, गुड़े बीटा गामा गुड़े गामा अलफा तो ये क्या मन जाएगा अलफा स्कुरी बीटा स्कुरी गामा स्कुरी तो यह गहां गुड़नफल हो रहा है दोस्तों नेकों कोई एक साथ लेकर गुड़नफल का फार्मूला नहीं होता तो यह जो है इस चैप्टर के लिए कुछ फार्मूले हैं इसको आप याग रखिएगा अब हम सुरू करते हैं सवाल कुर्स्चन नमबर एक करा है यदि एक त्री घात बहुपद के सुननेक माइनस तीन कामा जीरो कामा पाश हमने पहले भी बताया आपको कि त्री घात बहुपद है तो उसके तीन सुननेक होंगे दू घात बहुपद है तो दो सुननेक एक गात बहुपद है तो एक सुननेक तो लिटें के, 3 गात बहुपद के सुन्य बेराबर दिया है, माई में 3 है, कामा जीरो है, कामा 5 है, 3 सुन्य के ये हैं तो कह रहा है तो उस बहुपद को गयाती है जैसे AXQ plus B X2 plus CX plus D यह सुलोप में कितना होगा यह तो देखिए सबसे पहले हम जानते हैं चूंकि alpha plus beta plus gamma एक चीज़ आप जान देजिए आपको दोईगात बहुपद में दोईगात बहुपद बनाने का फार्मूला बताया गया था X2 minus alpha plus beta into X plus alpha into beta लेकिन यहां में फार्मूला खिलाल है तो लेकिन हम पहले दूतरे तरीके से बता रहे हैं फिर अगले वीडियो में फार्मूला भी हम आपको पताएंगे की फार्मूले से यह कैसे बन सकता है तो था alpha plus beta plus gamma बराबर होता है minus b बटे a minus b बटे a अब यहां पे आपको यह सूचना है कि b कौन है, a कौन है, a कौन है, a कौन है, a कर c कौन है ठीक है? a, b और c कौन है? यह आपको जानना होगा, माल लिए आप, sorry, alpha कौन है, beta कौन है, gamma कौन है, गलती हमने कह दिया तीन सूनने कहां तो यह alpha होगा, beta एक gamma अब इसमें हमने माल लिए minus 3, alpha plus 0 को उने माल लिए beta plus gamma, gamma माल लिए आज ने, gamma को माल लिए 5 है यह हो गया minus b बटे a पांच में से तीन घट गया तो हो गया दो माइनस बटे जान दीजिए यहाँ अब यह क्या हो गया अगर हम इसका तेरे गुड़ा कर दें यह हो जाएगा माइनस बड़ाबर तू ए ऐसे हो सकता है या इसको हम इस रूप में लिख सकते हैं ए बराबर माइनस बटे दो वही धर गया बटे दो हो गया यानि माइनस बी हम उपर लिखें या इसको हम क्या कर सकते हैं बटे माइनस दो लिख सकते हैं एक बटे हम कितना लिख सकते हैं लिख सकते हैं यहाँ से ए पेज नीचे एक बीटे निचे माइनस तो आया फिर हम जानते हैं दो सुन्निकों को एक साथ लेकर इसका पार्णूला अलफा बीटा बीटा गामा गामा अलफा ये क्या होता है? C बटे A होता है C बटे A अब अलफा कामान माइनस C न गुड़े बीटा बीटाम निदिया 0 प्लस बीटा कामान 0 गुड़े गामा कामान 5 प्लस गामा कामान 5 गुड़े अलफा कामान माइनस 3 बराबर C बटे A ये होगा? मान यांसर रखा जरा अलफा बीटा गामा कामा ये माजन 3 में 0 गुड़ा बीरो पांच में जीरो बुळा, 0.5 यह उगा मािनुस पंदरा, प्लस माइनुस कोक्ड़ा, माइनुस 15, c बट्टे a, यह होगा, अब c बट्टे a यहा, ठीम दिगे, यहा आया, मा्नुस 15 बराबर c बट्टे a, यहां से क्या होगा, एक बटे एक बराबर सी बटे माइनस पंदरा होगा जैसे यहाँ, तेरे पुड़ा करेंगे माइनस पंदरा देखिए कैसे हो सकता है, यहां लिखेंगे माइनस पंदरा एक बराबर सी तो ए बराबर सी बटे इदर गुड़े में इदर आएगा बटे, यहां बटे एक लिख स आलपा वीटा गामा इनों का बुरता क्या है डी बटे हैं हमको A, B और C का मान यहां से चाहिए ठीक है नहीं A, B, C और D का A का मान A, B का मान मान माईड़े तो यहां भी A का मान एक, C का मान मान अब D निकालना है दिया एक अमान हार जेगे वही आएगा समान आएगा हर एक क्योंकि A हर एक फार्मुले में है अलफा प्लस बीता प्लस गामा तरही है अलफा प्लस गामा इसमें भी A है अलपा एंटू बीटा एंटू गामा इसमें भी एक आमान हर जगे वही आएगा जो पहले से आए ठीक है अब यहाँ से निकालते है अलपा बीटा गामा यानि तीनों का गुड़ा माइन तीन गुड़े बीटा कामा जीरो गुड़े गामा कामा पाँच अब यहां से हम लिख सकते हैं अब होगा हमारा अब यहां से हम बनाएं अब यहां जाते हैं तो इसा रूप में होता है अब इसा नहीं करें हम जीरो को इधर पच्छांतर करें एक इस तरीके से एक 2 कामान एक हैदी कामान जीरो है यहां देखे गीड़िकामान किसके बरबरा परबर यहाद इसके णिएक करते बराबर जार यहाद है बाई बुड़ा करेंगे तब एक आमान जीरो से बुड़ा होगा, जीरो हो दिया गए, कोई अंतर नहीं ना है इसमें, अब हमने ये क्यों किया, देखिए एक आमान हर देगे एक के नीचे एक आ रहा है, यानि एक आमान एक है, अब हम निकालेंगे त्रिघाद बहुपद, त्रिघाद बहुपद का पार्मूला जो होता है, यहां पर नहों अलग इसमें लिख लिया जाए, इसमें लिख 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 तसा 3 से A बटे 1 बराबर B बटे माइनस 2 C बटे कितना राज्टी कमाद माइनस 15 और D बटे 0 अब त्री गात बहुपद क्या होता है A X Q ब्लस B X C इसी रूम पे तो होता है त्री गात बहुपद अभी आपको पहले ही बताएगे माना कोई त्री गात को बहुपद ब्लस C X ब्लस B यह अब यहां से आप मान रखेंगे A का मान कितना है A क्यानी यह आएगा कि A क्यान लिखा यह जाय नहीं होगे यह प्लस B का मान है माइनस 2 यहां हो जाएगा माइनस 2 X Q यह प्लस C का मान है माइनस 15 इंटो 1 प्लस D का मान है 0 हमने क्या कहा था इसमें अधिकत्ब 4 पद हो सकते है 4 से अधिक नहीं हो X Q माइनस प्लस का अगुड़ा माइनस 2 X स्क्वायर प्लस माइनस का अगुड़ा माइनस 15 इंट ये हमारा 8 बहुपर क्या ज़िए टरीगास बहुपर तो इस तरीके से हम 3 बहुपर ग्याद कर लेंगे ऐसे ही सवाग दिया एक 3 बहुपर ग्याद खिए जिसके सुन्गों का यूगपल 3, 2 सुन्गों को एक साथ लेकर उनके Не कई गुडन फलों का योग माहिने से एक तीनों सुनिकों का गुरंपल माहिने सीन तो सब मान दिया है हम दो मान रखेंगे तो अब आगे कोशिस करिएगा खिलाल आज के वीडियो में बस यहीं तर फिर आगे जो है कल बताए जाएंगे चले ठीक है थैंक्यू